की झाइयाँ झुर्रियाँ कहाँ गई वो पता भी नहीं लगेगा, स्किन इतनी टाइट हो जाएगी आपकी और एक भी दाग धब्बा आपके चेहरे पे नहीं बचेगा।
दोस्तों, आपके चेहरे से झाइयाँ ऐसे छूटेंगी जैसे चेहरे से मैल उतर रही है। आपको सिर्फ दो से तीन मिनट मसाज करनी है और आपके चेहरे की झाइयाँ कहाँ गायब हो गई आपको पता भी नहीं चलेगा। चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना कैसे है। दोस्तों, यहाँ पे मैंने ले लिया है कच्चा दूध। आपको कच्चा दूध लेना है, इसमें आपको जैसे का तैसा ही यूज़ कर लेना है। मतलब आप कच्चा दूध पैकेट का ले सकते हैं या गाय भैंस जिसका भी हो कच्चा दूध लेना है, मतलब रॉ मिल्क आपको लेना है। कच्चे दूध को अगर आप अपने चेहरे पे अप्लाई करेंगे ना तो इसके कमाल आप देखेंगे तो आपके चेहरे पे इतना निखार आएगा, चेहरे को ये नमी प्रदान करेगा, निखार आएगा और आपको कच्चा दूध लगाने से बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। सुबह अगर आप इसको कुछ देर के लिए भी अपने चेहरे पर मल लें तो घंटों तक आपके चेहरे पर चमक नज़र आती रहेगी। और इसमें अभी जो मैं मिलाने वाली हूँ चीज़, उसको मिलाने के बाद तो आपके चेहरे का जो निखार होगा वो दो गुना हो जाएगा। इसमें अभी मैंने मिलाया है हल्दी। हल्दी जो है वो कस्तूरी हल्दी है। आपको जो है वो मसालों वाली हल्दी नहीं लेनी है, या आप घर में पिसी हुई हल्दी भी ले सकते हैं। हल्दी और दूध का जो कॉम्बिनेशन है ना, ये आपकी स्किन को नेचुरल ग्लो देता है। हल्दी और दूध जो है वो स्किन के लिए एक बेहतरीन क्लींजर माना जाता है। स्किन को ये भीतर से साफ़ करता है, अंदर तक जो है वो साफ़ करता है और जितने भी टॉक्सिन्स होते हैं उनको ये बाहर निकालता है। हल्दी और दूध का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। इसके अलावा दोस्तों, ये जो हल्दी होती है ना, इसमें जो एंटीसेप्टिक गुण होते हैं ये स्किन को डैमेज होने से भी बचाते हैं। दूध और हल्दी का इस्तेमाल करने से स्किन को पोषण भी मिलता है। तो इस तरह से आपको लगाना है कि रुई को आपने बीच में डिप करना है और इसको फिर अपने फेस पे अप्लाई करना है। फेस को पहले साफ़ कर लें, अच्छे से साफ़ कर लें, उसके बाद इसको अपने फेस पे अप्लाई करना है, मतलब पूरे चेहरे पे इसको लगाना है। अगर आप इस प्रक्रिया को रात को करेंगे तो बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदा मिलेगा। आप दिन में भी इसको लगा सकते हैं, लेकिन रात को स्किन जो होती है वो रिपेयरिंग मोड पे होती है। आप कोई भी फेस पैक या कोई भी सॉल्यूशन लगाते हैं तो आप ज़्यादातर रात को ही लगाया करें, क्योंकि रात को स्किन स्किन पे ज़्यादा असर दिखता है और हमारी स्किन फिर रेस्ट पे जाती है। जब हम इसको धो देते हैं ना, उसके बाद स्किन रेस्ट करती है। सुबह जब आप अपने चेहरे का ग्लो देखेंगे तो उसकी सीमा तो भाई अपरम्पार होगी। तो स्किन पे हल्दी और दूध का अगर आप नियमित तौर पे अप्लाई करते रहेंगे तो स्किन पे जितने भी दाग धब्बे होंगे वो सारे दूर हो जाएंगे, एक्ने की प्रॉब्लम होगी वो दूर होगी और ये चेहरे को भीतर से साफ करेगा। जितनी भी गंदगी होगी, जितने भी एक्ने पिंपल होंगे या फिर कोई भी स्किन प्रॉब्लम होती है वो सारी की सारी दूर हो जाए हो जाएंगी।
दूध और हल्दी का जो इस्तेमाल है ना दोस्तों, इसको ग्लो बढ़ाने में मदद करता है।
इनको।
दोस्तों दूध और हल्दी जितने ज़्यादा हमें पीने के लिए, मतलब जब हम गर्म दूध में हल्दी डालते हैं ना तो हमारे शरीर में जो दर्द होता है वैसे ठीक हो जाता है, वैसे ही ये हमारी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा लाभ देता है। दूध और हल्दी का जो फेस पैक है ना, इसको लगाने से स्किन की टैनिंग भी दूर होती है। हल्दी में ऐसे एंटी टैनिंग गुण होते हैं जो स्किन को डी टैन करने का भी काम करते हैं। इसके अलावा अलावा अगर आप सप्ताह में इसको दो से तीन बार भी यूज़ करेंगे ना तो आपकी स्किन जो है वो इतनी चमकदार हो जाएगी, इतनी ग्लो आपकी स्किन हो जाएगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। आप कोई भी फेस पैक लगाते हैं उससे पहले या उसके बाद में भी अगर आप दूध और हल्दी का जो ये फेस पैक अप्लाई करेंगे ना तो आपकी सुंदरता में चार चांद लग जाएंगे। अब मैं इसको लगाऊंगी आधा घंटा। आपको सिर्फ आधा घंटा अपने फेस पे इसको सूखने देना है और जब आप इसको सूख सूख जाएगा ये, उसके बाद आपने अपने चेहरे को ऐसे मालिश करके, मतलब जैसे निकालते हैं ना, मालिश करनी है, फिर वो मैल की परत होती है ना, वैसे ये आपके चेहरे से छूटेगी और बिल्कुल मतलब ऐसे गठियाँ सी बनेगी जो मैल की होती हैं, पूरी स्किन आपकी साफ़ हो जाएगी और मैल ऐसे निकलेगा जैसे कपड़ों से मैल निकल रहा हो। तो इसी तरह से आपको मसाज करनी है दो से तीन मिनट और आपके चेहरे पे जो ग्लो आएगा ना वो तो भी लाजवाब होगा। तो इस तरह से मैंने अपने चेहरे को अब जो है वो सारा साफ़ कर लिया है। अब इसको मैं वॉश करूंगी और वॉश करने के बाद जो है जो नेक्स्ट स्टेप है वो भी मैं आपसे शेयर करती हूँ, क्या लगाना है क्या नहीं लगाना है वो आप ज़रूर देखें।
तो यहाँ पे ये देखो आप, मैं आ गई हूँ अपना फेस धो के और ना चेहरे का मैल तो ऐसे उतर जाता है बिल्कुल मक्खन की तरह, इतना अच्छा और इतना कूल कूल लगता है, इतना ठंडा सा जैसे पता नहीं कितना भार चेहरे से उतर गया हो। तो दोस्तों अब फेस धो लिया और इसके बाद अब एक मैंने रेमेडी आपके साथ शेयर की थी, एक सॉल्यूशन शेयर किया था आपसे अभी दो तीन दिन पहले, गुलाब जल और ग्लिसरीन का जो सॉल्यूशन बताया था उसको आपने दो तीन ड्रॉप अपने फेस पे लगा लेनी है और उसके बाद आपको सो जाना है। सुबह जब आप अपने चेहरा देखोगे ना शीशे में तो देखते रह जाओगे, इतना ग्लो आपके चेहरे पे आएगा। और ये जो हल्दी और दूध है इसको आप नियमित तौर पे मतलब डेली भी आप करोगे तो आप तीन चार दिन में ही आप देखोगे कि आपके चेहरे की झाइयाँ झुर्रियाँ कहाँ गई वो पता भी नहीं लगेगा, स्किन इतनी टाइट हो जाएगी आपके और एक भी दाग धब्बा आपके चेहरे पे नहीं बचेगा। तो इसी तरह से आपको भी लगाना है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी होगी ग्लिसरीन और गुलाब जल का जो सोल्यूशन बताया था तो मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप देख लेना। या फिर आप कोई फेवरेट है मतलब जो आप या तो गुलाब जल लगा सकते हैं या आप कोई भी टोनर लगा लीजिए या आप एलोवेरा जेल भी लगा सकते हैं या आप थोड़ी सी मलाई ले लीजिए वो ही आप लगा लें, या फिर आप फिर से कच्चा दूध थोड़ा सा लें और अपने चेहरे पे लगा लें। तो इसी तरह से आपको करना है और आपके चेहरे का बहुत जल्दी जो है वो निखार वापस आ जाएगा जो खो गया था, और चेहरा आपका एकदम से ग्लो करने लगेगा, चेहरे पे लाइट सी जगने लगेगी। तो दोस्तों इसी के साथ वीडियो का एंड भी मैं करती हूँ। नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह की यूज़फुल वीडियो मैं अपने चैनल पे लेके आती रहती हूँ और आपसे शेयर करती रहती हूँ। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों और फ्रेंड के साथ शेयर भी करना। फिर मिलूंगी मैं मोनिका नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे जी।